हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं लेकर आई हूँ दिवाली के लिए बहुत ही uniqerecipe जिसे खाने के बाद आप ना समोसा और कचौरी खाना भूल ही जाएँगे। और ये खाने में इतना टेस्टी है कि मत ही पूछिए। और देखने में तो आप देख ही सकते हैं कि कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है, एकदम फ्लावर बनकर रेडी हुआ है तो। दिवाली में अगर आप इसे सर्व करते हैं तो आपकी तारीफ़ ही तारीफ़ होगी। तो welcome to my YouTube channel cooking with simmo. पहले हम stuffing बनाएँगे तो stuffing बनाने के लिए हम कढ़ाई में बटर डाले हैं, फिर उसमें हम डालें अजवाइन, आठ से दस करी पत्ता और एक चम्मच जीरा। इन सबको चटकने के बाद अब हम डाल देंगे इसमें कटी हुई प्याज। प्याज को दो से तीन मिनट तक हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। ये देखिए मेरा प्याज का कलर चेंज हो गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे बादाम। बादाम को डालने के बाद दो से तीन मिनट और भूनेंगे ताकि बादाम भी जो है अच्छे से भुना जा सके। तो ये देखिए बादाम का भी हल्का हल्का कलर चेंज होने लगा है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे कि हल्का हल्का मसाला डालेंगे। मसाला में हम यहाँ लिए हैं रेड Chilli powder, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। मसाला डालने के बाद इसे अच्छे से भूनेंगे। एक मिनट के लिए मसाला भून लेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे बॉईल किया हुआ मैश करके आलू। आलू डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके आलू को भी दो मिनट के लिए भूनेंगे। जब आलू को दो से तीन मिनट हो जाए तो अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच jeera powder और आधा चम्मच black pepper powder. इन सबको डालने के बाद दो से तीन मिनट के लिए और आलू को भून लें ताकि ये stuffing जो है बहुत ही टेस्टी और परफेक्टली रेडी हो जाए। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गया है और ये stuffing बिल्कुल रेडी है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो हम यहाँ पे लिए हैं 2 कप के करीबन मैदा। साथ ही में डालेंगे हम एक चम्मच के करीबन नमक और एक चम्मच black pepper powder. इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे Melted Butter, जिसे हमने पहले ही मेल्ट कर लिया था। तो Melted Butter डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जब बटर मिक्स हो जाए तो अब हम इसमें हल्का हल्का पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट सा डो रेडी करेंगे। डो ना हार्ड रखिएगा ना ज़्यादा सॉफ्ट रखिएगा, मीडियम रखिएगा, जैसे रोटी बनाने के लिए डो रेडी करते उस टाइप का। तो ये देखिए हमारा डो हो गया है बिल्कुल रेडी। तो डो को रखते हैं साइड में। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा सॉस रेडी करेंगे। तो यहाँ पे टोमेटो केचप लिए हैं और इसमें लिए ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। थोड़ा सा डाल देंगे jeera powder, थोड़ा सा डाल देंगे नमक। ये हमारा सॉस जो है रेडी हो गया है। तो सॉस को हम रखते हैं अब साइड में। तो अब लेंगे डो जो हमने पहले प्रिपेयर करके रखा था। तो अब हम डो में से एक छोटा सा पोर्शन लेंगे बॉल साइज का और इसे अब हम हल्का सा आटा लगा के बेल लेंगे। पूरी के साइज के इतना बेलेंगे और इसे ज़्यादा ना मोटा रखना और ना पतला रखना है, बिल्कुल पूरी के भांति रखना है।
ये देखिए पूरी बेल लिए हैं तो अब हम सेंटर पे लगाएँगे सॉस जो हमने पहले प्रिपेयर किया था। इसके ऊपर रखेंगे आलू वाला stuffing जो हमने पहले भी प्रिपेयर किया था। अब इसे क्या करना है, चारों साइड से फ्लावर की तरह उठाकर इसे एक दूसरे में प्रेस करना है। देखिए ये इस तरह का फ्लावर बन जाता है। तो अब हम एक पेटल्स को लेकर दूसरे पेटल में ऐड करेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसी तरह हम दूसरे पेटल्स को भी थर्ड पेटल में ऐड कर देंगे, चारों तरफ ऐड कर देंगे। ये देखिए, तो ये देखिए चारों तरफ से छोटा-छोटा फ्लावर बन गया है। तो अब क्या करते हैं ना, जो लास्ट में पेटल्स बचा है बड़ा-बड़ा, उसे भी पीछे की ओर से प्रेस कर देंगे ताकि ये ब्यूटीफुल फ्लावर बन सके। और ये देखिए ब्यूटीफुल तो ये बन भी चुका है। तो अब ये अवन में जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इसे अवन में हम 10 से 15 मिनट के लिए बेक करने के लिए रखेंगे। अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। तो ये लीजिए 10 से 15 मिनट हो गया है। तो अब हम इसे अवन के बाहर निकाल लेते हैं। देखिए कितना परफेक्टली, कितना प्यारा कलर आया है इसमें। तो ये लीजिए Diwali Special Recipe एक बार आप लोग बनाकर जरूर ट्राई करना। Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel. Thank you.